हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये world geography एनसीईआरटी का डिस्कशन है। आज का टॉपिक है पर्यावरण संरक्षण व विकास के दिशा में किए गए कुछ प्रमुख प्रयास। ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, अक्सर यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। इसको दो से तीन बार आप रिवाइज कर लीजिएगा। यह अध्याय 21 है। सबसे पहले मानव और पर्यावरण से संबंधित स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन के बारे में DISCUSS करेंगे। जो स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन है ये कब हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में। इसका संबंध किससे है? तो मानव और पर्यावरण से। इसके बारे में देख लेते हैं। पर्यावरण के संरक्षण के संबंध में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन था। कौन? स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन, जिसका आयोजन संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में 5 से 16 जून 1972 के दौरान किया गया था। इस सम्मेलन का प्रमुख उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण तथा सुधार करते हुए विश्वव्यापी समस्या का निदान करना था। तो इसका प्रमुख उद्देश्य क्या था? प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण करना, उसमें सुधार करना और विश्वव्यापी जो समस्या है इसको निदान करना, इसका समाधान करना। जो आ, कह सकते हैं कि इसमें कुछ अन्य महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए गए थे। कौन कौन से निर्णय लिए गए? तो सभी देशों को विशेष जीव जंतुओं और पौधों से संबंधित संरक्षण कार्यक्रम प्रारंभ करने और इसके लिए पर्यावरण विभाग के गठन का सुझाव। इस सम्मेलन के बाद भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कार्यक्रम चलाने का निर्णय लिया गया और वायु प्रदूषण से संबंधित कानून भी बनाए गए। इस सम्मेलन में 119 देशों ने पहली बार एक ही पृथ्वी का सिद्धांत को जो है स्वीकार किया, एक ही पृथ्वी, तथा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के गठन का निर्णय लिया गया। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के गठन का निर्णय लिया गया। इसका उद्देश्य विकासशील देशों को पर्यावरण संरक्षण के लिए आवश्यक तकनीकी और आर्थिक सहायता के साथ साथ पर्यावरण संरक्षण से संबंधित विषयों पर सुझाव देना था। इसी सम्मेलन में 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का भी निर्णय लिया गया। तो प्रत्येक साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, इसको याद रखिएगा, कई बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है। इसके बाद रियो डी जेनेरियो सम्मेलन यानी पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे, इसके बारे में DISCUSS करेंगे। तो रियो डी जेनेरियो सम्मेलन को पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे भी कहते हैं और इसका जो संबंध है किससे है याद रखिएगा। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण था वो था धारणीय विकास, एजेंडा 21। तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण संरक्षण और विकास के दिशा में यह अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रयास था। इस सम्मेलन में 21वीं सदी के लिए धारणीय विकास के लिए कार्यक्रम निर्धारित किए गए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट कार्यक्रम जो है निर्धारित किए गए और इसे एजेंडा 21 नाम दिया गया और ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है।
यह चार प्रमुख भागों में बटा हुआ था। पहला, विकासशील देशों से संबंधित कार्यक्रम के अंतर्गत गरीबी का निवारण करना और जनसंख्या नियंत्रण यानी पॉपुलेशन ग्रोथ को जो है कंट्रोल करने पर जो है ध्यान दिया गया, बल दिया गया, क्योंकि इसके समाधान के बिना, किसके समाधान के बिना, तो गरीबी निवारण और जनसंख्या नियंत्रण के समाधान के बिना वहां पारिस्थितिकीय विकास कार्यक्रम लगभग असंभव है। इसके बाद सबको खाद्य, स्वच्छ जल और सामाजिक सुरक्षा की उपलब्धता, पूंजी स्थानांतरण को उदार बनाने पर बल देना और जैव विविधता का सर्वेक्षण और संकटग्रस्त जीवों के संरक्षण पर जो है बल देना। तो जैव विविधता का सर्वेक्षण और संकटग्रस्त जो जीव हैं इनके संरक्षण पर बल देना, ये काफी जो है आ, मतलब कह सकते हैं कि ये आ, जो महत्वपूर्ण इसके तत्व थे। इसके बाद अगर बात करें तो इस सम्मेलन में चार अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए थे, जैसे तापमान नियंत्रण, तापमान नियंत्रण, वन संरक्षण, जैव विविधता और सतत विकास। इसके बाद क्योटो सम्मेलन या पृथ्वी प्लस फाइव सम्मेलन के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका संबंध किससे था, इसको ध्यान में रखना है। तो देखिए, क्योटो सम्मेलन या पृथ्वी प्लस फाइव सम्मेलन जो है भूमंडलीय तापमान नियंत्रण के संबंध में, इसका संबंध भूमंडलीय तापमान नियंत्रण से था, ग्लोबल वार्मिंग, याद रखिएगा। दिसंबर उन्नीस में जापान के नगर क्योटो में पृथ्वी प्लस फाइव सम्मेलन में महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। तो जापान के एक शहर है जिसका नाम है क्योटो, यहाँ पर पृथ्वी प्लस फाइव सम्मेलन का आयोजन किया गया। यूरोप के प्रत्येक देश को अपने कुल ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन आठ परसेंट, संयुक्त राज्य जो अमेरिका है इसको सात परसेंट, जापान को छह परसेंट कम करने को कहा गया। चीन, रूस, भारत, ब्राजील, इंडोनेशिया आदि देशों के लिए भी उत्सर्जन मानक जो है निर्धारित किए गए। ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा में औसतन 5.2 परसेंट की कमी लाने का लक्ष्य रखा गया। 5.2 परसेंट कमी लाने का जो है मतलब कि एम रखा गया। यह निश्चित किया गया कि वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों का जो स्तर है किसी भी स्थिति में 1990 के दशक से ऊपर नहीं जाना चाहिए। जो कंडीशन 1990 में था वो अभी भी वही कंडीशन रहना चाहिए। इसको जो है मतलब कि आ, ये मतलब कि भाव रखा गया। इसके लिए लक्ष्य प्राप्त करने का वर्ष 2012 निर्धारित किया गया। 16 फरवरी 2005 से क्योटो प्रोटोकॉल लागू हो गया। क्योटो संधि के अनुपालन के क्रम में न्यूजीलैंड ने मई 2005 में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन पर नियंत्रण के लिए अपने यहाँ जो है कार्बन टैक्स का प्रावधान किया। कार्बन टैक्स, इससे कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस जैसे जीवाश्म ऊर्जा स्रोत अन्य पर्यावरण मित्र ऊर्जा स्रोत जैसे जल, वायु और सौर आदि से महंगे हो जाएंगे। विद्युत उत्पादकों का झुकाव नवीन ऊर्जा स्रोतों की ओर हो सकेगा। ग्लोबल वार्मिंग पर नियंत्रण के लिए इस प्रकार का कर लगाने वाला न्यूजीलैंड विश्व का पहला देश था, याद रखिए।
इसके बाद 1 जुलाई 2012 से ऑस्ट्रेलिया ने भी कार्बन टैक्स का प्रावधान कर दिया। अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य में स्थित मोहावे रेगिस्तान में सोलर पावर प्लांट लगाया गया। भारत के राजस्थान राज्य के जोधपुर जिले में विश्व का सबसे बड़ा सोलर प्लांट जो है लगाया गया है। स्वीडन विश्व का पहला देश है जहां बायोगैस के आधार पर रेलगाड़ी चलाई जा रही है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने ई याद रखिए ई कोली बैक्टीरिया से जैव ईंधन यानी बायोफ्यूल बनाने में सफलता प्राप्त की है। इसका पेट्रोल के विकल्प के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। इसके बाद जोहान्सबर्ग शिखर सम्मेलन 2002, जोहान्सबर्ग शिखर सम्मेलन 2002, इसके बारे में DISCUSS करेंगे। देखिए, यह सतत विकास पर विशेष रूप से आयोजित वैश्विक शिखर सम्मेलन था। क्या था? वैश्विक शिखर सम्मेलन था, ठीक है। और इसे पृथ्वी और टेन सम्मेलन भी कहा गया है, पृथ्वी टेन, क्योंकि Rio de Janeiro में उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में दिए गए एजेंडा 21 के कार्य क्रियान्वयन की यह 10 वर्षीय समीक्षा थी। इसमें जलवायु परिवर्तन पर नियंत्रण के लिए क्योटो प्रोटोकॉल को अनिवार्य व समयबद्ध रूप से लागू करने पर बल दिया गया। जैव विविधता को बनाए रखने और प्रजातीय विनाश के स्थिति पर प्रभावी नियंत्रण के लिए 2015 तक का लक्ष्य निर्धारित किया गया। गैर परंपरागत ऊर्जा के व्यापक प्रयोग के लिए भी 2015 को लक्ष्य रखा गया। इसके बाद नुसा दुआ सम्मेलन यानी बाली रोड मैप 2007, इसके बारे में DISCUSS करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इंडोनेशिया के बाली द्वीप में Nusa Dua में दिसंबर 2007 को जो है संपन्न हुए संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में आयोजित जलवायु परिवर्तन पर वैश्विक सम्मेलन यानी बाली रोड मैप में 190 देशों के प्रतिनिधियों, वैज्ञानिकों और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। इस सम्मेलन में 2012 में यह जो सम्मेलन था, इस सम्मेलन की समाप्ति 2012 में हो गई और क्योटो प्रोटोकॉल के स्थान पर जो है नई संधि के बारे में विचार किया गया। तो इस सम्मेलन में वह 2012 में समाप्त हो रहे क्योटो प्रोटोकॉल के स्थान पर क्या किया गया, नई संधि के बारे में विचार किया गया। इसमें जो है क्योटो प्रोटोकॉल से आगे की रणनीति क्या, तो पोस्ट, याद रखिएगा, पोस्ट क्योटो प्रोटोकॉल मतलब कि आगे की रणनीति बनाने और ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कटौती करने के संबंध में विश्वव्यापी सहमति बनाने पर बल दिया गया। Rio + 20 सम्मेलन क्या है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो देखिए, उन्नीस सौ बानवे में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन के दो दशक पूरे होने के उपलक्ष्य में 20 से 22 जून 2012 को ब्राजील के Rio de Janeiro में संयुक्त राष्ट्र सतत विकास सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन में पृथ्वी सम्मेलन के बाद पर्यावरणीय लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए किए गए प्रयासों की समीक्षा की गई। इस सम्मेलन में एक सौ इक्यानवे देशों के प्रतिनिधियों ने भी भाग लिया।
पृथ्वी ट्वेंटी सम्मेलन में द फ्यूचर वी वांट, याद रखिएगा द फ्यूचर वी वांट नामक मसौदा को प्रस्तुत किया गया, पेश किया गया, जिसमें सतत विकास, जनसंख्या नियंत्रण, गरीबी उन्मूलन, सामाजिक समानता आदि विषयों पर विचार किया गया। ठीक है, और भारत ने इस सम्मेलन में हरित अर्थव्यवस्था यानी ग्रीन इकोनॉमी को प्रोत्साहित करने की आवश्यकता पर भी बल दिया। हरित अर्थव्यवस्था क्या था? इसका तात्पर्य ऐसी अर्थव्यवस्था से है जिसमें विश्व के सभी देशों के द्वारा सार्वजनिक और निजी निवेश करते समय जो है यह ध्यान रखा जाएगा कि कार्बन उत्सर्जन और उससे होने वाले प्रदूषण की मात्रा में कमी लाई जाए। तो यह ध्यान रखना जरूरी था। और यह तभी संभव है जब सभी देश एक नई अर्थव्यवस्था के सृजन का प्रयास करें, न्यू इकोनॉमिक ऑर्डर के सृजन का प्रयास करें, जिसमें पृथ्वी के सभी प्राणियों को संतोषजनक जीवन स्तर और सतत विकास के व्यक्तिगत और वैश्विक अवसर की प्राप्ति सुनिश्चित हो सके। लेकिन इसके लिए औद्योगिक राष्ट्रों को उदार दृष्टिकोण रखना जरूरी होगा, क्योंकि विकसित इसे विकासशील देशों को जो है पूंजी और तकनीकी की कमी का सामना करना पड़ रहा है। Rio + 20 सम्मेलन में सतत विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करने की कोई स्पष्ट रणनीति नहीं बनाई गई। साथ ही इसमें कानूनी बाध्यता का भी अभाव है, इसीलिए इसे अधिक सफल नहीं माना जा रहा है। इसमें सर्वाधिक असहमति जो है चार क्षेत्रों को लेकर है। ये जो चार क्षेत्र हैं, जलवायु परिवर्तन पर कार्यवाही, महासागरों के संरक्षण, खाद्य सुरक्षा और सतत विकास के मुद्दे, ये सभी इसमें शामिल है। चार क्षेत्रों को लेकर जो है इसमें सबसे ज्यादा असहमति बना हुआ है। जब तक औद्योगिक राष्ट्र पर्यावरण और विकास के मुद्दों की अनदेखी करते रहेंगे, तब तक सतत विकास के दिशा में किए गए किसी भी प्रयास का सफल होना संभव नहीं है। याद रखिएगा, यही कारण है कि Rio + 20 सम्मेलन भी किसी ठोस नतीजे पर नहीं पहुंच पाया। Carbon Trading क्या है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए, संयुक्त राष्ट्र इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी ने 1970 के दशक में सबसे पहले Carbon Trading की संकल्पना प्रस्तुत की थी। क्योटो प्रोटोकॉल के बाद विश्व के अनेक देशों ने इस पर कार्य करना प्रारंभ कर दिया। इसका उद्देश्य कार्बन डाइऑक्साइड गैस के उत्सर्जन में कटौती करना था। याद रखिएगा, प्रत्येक उद्योग या एजेंसी के लिए कटौती या उत्सर्जन की जो सीमा है सरकारी नियामक एजेंसी के द्वारा तय की जाती है। कार्बन क्रेडिट ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने के लिए देशों को मौद्रिक रूप से प्रोत्साहन देने का तरीका है। यदि कोई कंपनी या एजेंसियां निर्धारित संख्या सीमा से कम उत्सर्जन करती हैं तो उसे कार्बन क्रेडिट मिलता है, जिसे बेचकर वह धन कमा सकती हैं, पैसा कमा सकती हैं। जबकि अधिक उत्सर्जन करने वाली जो कंपनी है इनको पेनाल्टी या लाइसेंस रद्द होने का जो है खतरा रहता है। अधिक कार्बन उत्सर्जन करने वाले उद्योग या एजेंसियों के लिए वनीकरण या ग्रीन तकनीकी उपलब्ध है।
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में प्रति टन कार्बन क्रेडिट की जो कीमत है 15 से 20 डॉलर है। भारत में Carbon Trading के लिए पर्यावरण मंत्रालय ने ऐसी 150 परियोजनाओं को स्वीकृति प्रदान की है। कार्बन फुटप्रिंट से तात्पर्य किसी एक संस्था, व्यक्ति या उत्पाद के द्वारा किए जाने वाले कुल कार्बन उत्सर्जन से है। याद रखिएगा, किसी व्यक्ति, संस्था या वस्तु के कार्बन फुटप्रिंट का आकलन हरितगृह गैसों के उत्सर्जन के आधार पर किया जा सकता है। इकोलॉजिकल फुटप्रिंट का ही एक अंश होते हुए भी कार्बन फुटप्रिंट जीवन चक्र आकलन का हिस्सा अधिक है। तो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट का ही एक अंश होते हुए भी कार्बन फुटप्रिंट जो है ये जीवन चक्र आकलन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। जलवायु परिवर्तन पर आईपीसीसी रिपोर्ट क्या है, इसके बारे में DISCUSS करेंगे। देखिए देखिए आईपीसीसी जो रिपोर्ट है, intergovernmental panel on climate change, इसका गठन 1988 में विश्व मौसम विज्ञान संगठन और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने मिलकर किया था। हाल ही में आईपीसीसी ने ग्लोबल वार्मिंग पर एक रिपोर्ट दी है, जिसमें ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के लिए मानवीय गतिविधियों को उत्तरदायी माना गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इस कारण से हिमनदों के पिघलने से जो है समुद्री जलस्तर में वृद्धि और वैश्विक जलवायु परिवर्तन के साथ साथ बाढ़ और सूखा की घटनाओं में जो है वृद्धि हुई है। भूमंडलीय तापन पर जो है चिंता व्यक्त करते हुए कहा गया है कि पिछले एक दशक में कार्बन डाइऑक्साइड के साथ ही मीथेन की बढ़ती सांद्रता के लिए कृषि और जीवाश्म ईंधनों को उत्तरदायी ठहराया गया है। रिपोर्ट में जलवायु परिवर्तन से अनुकूलन के लिए त्वरित प्रयासों पर बल देते हुए अगले 50 वर्षों में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में 85% तक की कटौती करने की बात की गई है। साथ ही जलवायु परिवर्तन को मापने के लिए इंडिकेटर्स यानी सूचक सूचकों की या सूचकों में परिवर्तन लाने पर भी सहमति व्यक्त की गई है। ग्लोबल वार्मिंग के हॉट स्पॉट इसके बारे में DISCUSS करेंगे। ग्लोबल वार्मिंग के जो हॉट स्पॉट हैं वो कौन कौन से हैं। पहला अगर बात करें तो आईपीसीसी ने यानी intergovernmental panel on climate change ने स्पष्ट कर दिया था कि वैश्विक तापन से आज संपूर्ण पृथ्वी संकट में है तथा ऐसे स्थान जो लंबे समय से संतुलित संतुलित पारिस्थितिकी दशाओं वाले रहे हैं, ठीक है, वहां पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की आशंका है। तो वैसा क्षेत्र जो आ, मतलब कि पारिस्थितिकी संतुलन दशाओं को आ, मतलब कि कायम रखा है, फिर भी वहां पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की जो है काफी गुंजाइश है। वैज्ञानिकों ने ऐसे स्थलों को वैश्विक तापन के तप्त स्थल hot spot of global warming के रूप में चिन्हित किया है। और भारत में अगर बात करें, मतलब वर्तमान में इसकी संख्या 20 है और भारत में इसकी संख्या कितनी है आप जो है कमेंट करके बताइएगा, ठीक है।
देखिए, इसमें उत्तरी अमेरिका में ग्रीनलैंड, रॉकी पर्वत, अलास्का के क्षेत्रों में हिमनद का पिघलना व टेक्सास में तापीय लहरों का प्रभाव शामिल है। वहीं वेनेजुएला में भी आधे से अधिक हिमनदों के पिघलने की आशंका है। अफ्रीका के किलिमंजारो पर्वत, चीन के तिएन शान पर्वत और भारत में गंगोत्री के हिमनद सर्वाधिक संकट की स्थिति में है। हिम के पिघलने से सागर के जल स्तर में वृद्धि हो रही है, जिससे चीन, फिजी और बांग्लादेश के तटीय भाग डूबने की कगार पे हैं। इसके अतिरिक्त सेशल्स, मॉरिशस आदि भी खतरे की स्थिति में है, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए, deserts and the fight against मतलब कि डिजर्टिफिकेशन, इसके बारे में देख लेते हैं। 16 अगस्त 2010 को ब्राजील के पोर, पोर्तालेज शहर में, ब्राजील का एक शहर है पोर्तालेज, इस शहर में आंशिक रूप से सूखे क्षेत्रों में जलवायु सततता और विकास के संबंध में द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को आयोजित किया गया। इसमें संयुक्त राष्ट्र ने 2010 से 20 के बीच जो है deserts and the fight against desertification के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है। सी फोर्टी शहर सम्मेलन क्या है, इसके बारे में DISCUSS करेंगे। यह विश्व के, देखिए जो सी फोर्टी शहर सम्मेलन है, यह विश्व के बड़े शहरों का एक समूह है, जिसका उद्देश्य है जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटना। वर्तमान समय में इसमें 40 शहर सदस्य बन चुके हैं, जिसमें भारत के दिल्ली और मुंबई भी शामिल है। सी फोर्टी शहरों की कुल जनसंख्या 300 मिलियन है। विश्व के 21% आर्थिक गतिविधियां इन्हीं शहरों में होती है तथा इन्हीं शहरों से पूरे विश्व में 12% ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन होता है। साओ पाउलो में विश्व बैंक ने सी ट्वेंटी समूह के शहरों के साथ समझौता किया है, जिसके अंतर्गत जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को कम करने वाली परियोजनाओं को तकनीकी और वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2016 कॉप 22, इसके बारे में DISCUSS करेंगे। 7 से 8 नवंबर 2016 के बीच बाब इगली माराकेश यानी मोरक्को में जलवायु परिवर्तन पर जो है यूएनएफसीसीसी संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क जो सम्मेलन है, इसके पक्षकारों के वार्षिक सम्मेलन के 22वें सत्र यानी कॉप 22 का आयोजन हुआ। ठीक है, क्योटो प्रोटोकॉल के पक्षकारों की बैठक बारहवां सत्र और पेरिस समझौते के पक्षकारों की बैठक का प्रथम सत्र भी आयोजित हुआ। ठीक है, सीएमए वन की। देखिए कॉप 22 की अध्यक्षता मोरक्को के विदेश मंत्री याद रखिए सलाहेदीन मेजौर ने की। किसने? सलाहेदीन मेजूर ने की। इसके बाद संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2019 यानी कॉप 25, इसके बारे में DISCUSS करेंगे।
देखिए, 2 से 13 दिसंबर 2019 के बीच यूएनएफसीसीसी के पक्षकारों ने वार्षिक सम्मेलन के 25वें सत्र यानी कॉप 25 का आयोजन स्पेन के मैड्रिड शहर में संपन्न हुआ। इस सम्मेलन का प्रमुख उद्देश्य यानी पेरिस समझौते से संबंधित जलवायु परिवर्तन जलवायु परिवर्तन से जुड़ी हुई योजनाओं पर बातचीत करने और उन्हें लागू करना था। याद रखिएगा प्रमुख उद्देश्य क्या था। कॉप 25 में लगभग 200 देशों के प्रतिनिधियों ने उन सभी गरीब गरीबी देशों की मदद के लिए घोषणा का समर्थन किया जो जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से क्या हो रहे हैं, जूझ रहे हैं। इसके बाद ग्लासगो सम्मेलन यानी कॉप 26, इसके बारे में DISCUSS करेंगे। देखिए, 31 अक्टूबर और 12 नवंबर, 31 अक्टूबर से 12 नवंबर 2021 के बीच ग्लासगो स्कॉटलैंड में यानी यूनाइटेड किंगडम में जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क सम्मेलन का आयोजन किया गया। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण को कम करने के लिए कॉप 26 में ग्रीन याद green grid initiative, one sun one world और वन ग्रिड को प्रारंभ करने के लिए वन मतलब वन सन घोषणा की जो है मंजूरी प्रदान की। इसके अंतर्गत एक सौर निवेश कार्य एजेंडा, एक सौर निवेश कार्य एजेंडा और एक सौर निवेश रोड मैप भी लॉन्च किया गया। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022, इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, अगर बात करें तो 11 नवंबर 2021 को जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 जारी किया गया और यह संतावन देशों और यूरोपीय संघ के जलवायु संरक्षण से संबंधित उपायों के प्रदर्शन पर जो है प्रदर्शन पर के लिए एक स्वतंत्र निगरानी उपकरण के रूप में कार्य करता है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 German Watch New Climate Institute और अगर बात करें तो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 German Watch New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क के द्वारा संयुक्त रूप से इन दोनों के द्वारा जारी किया गया है। 2022 के जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में छिहत्तर दशमलव नौ दो अंकों के साथ डेनमार्क शीर्ष स्थान पर है। शीर्ष तीन स्थान रिक्त रखे जाने के कारण डेनमार्क सूचकांक में चतुर्थ क्रम पर है, चौथे स्थान पर है। रिपोर्ट के अनुसार प्रथम तीन स्थानों पर कोई भी देश जो है स्थान नहीं बना पाया है, क्योंकि पेरिस समझौते के लागू होने के बाद भी किसी देश के द्वारा जलवायु परिवर्तन के खतरनाक प्रभाव यानी तापमान को जो है डेढ़ से दो डिग्री के सीमा तक बनाए रखने की रोकथाम के लिए पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए हैं। इस सूचकांक में सबसे निम्न रैंकिंग वाले तीन देश हैं, कजाकिस्तान, सऊदी अरब और ईरान। 2022 में जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत को एक मतलब कि अगर बात करें तो जो एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त हुआ वो कौन सा स्थान था, तो दसवां स्थान, जबकि वर्ष 2021 में वह तिरसठ दशमलव नौ आठ अंकों के साथ दसवें स्थान पर ही था। इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारा जो सेशन है जैव विविधता और उसका संरक्षण, इसके बारे में DISCUSS करेंगे नेक्स्ट सेशन में। यहाँ से जितने भी पॉइंट बच रहे हैं उसको कवर करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।